नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Sumit Kadel और आज रिव्यू करेंगे Bloody Daddy starring Shahid Kapoor and directed by Ali Abbas Zafar, जिन्होंने टाइगर जिंदा है और सुल्तान जैसी ब्लॉकबस्टर फिल्म बनाई है। दोस्तों, Bloody daddy की जो कहानी है वो बहुत ही आउटडेटेड है, बाईगॉन एरा की कहानी है। ऐसी कहानी हमने कई दफ़ा हिंदी फिल्मों में, डब्ड फिल्मों में, साउथ की फिल्मों में और हॉलीवुड फिल्म में हमने देखी हुई है, देख चुकी है और कई दफ़ा देख ली है। कहानी ये है कि एक पुलिस ऑफिसर एक ड्रग्स पकड़ता है, तो जो ड्रग लॉर्ड्स होते हैं वो ड्रग्स छुड़वाने के लिए पुलिस ऑफिसर के बेटे को किडनैप कर लेते हैं और उसको कहते हैं कि ड्रग्स दे के जाओ और अपने बेटे को लेके जाओ। तो Shahid kapoor उस ड्रग लॉर्ड के यानी रोनित रॉय के होटल में जाते हैं जहां पे उनके बेटे को रखा जाता है, वहां एक्शन होता है और वो अपने बेटे को छुड़वाने की कोशिश करते हैं। छुड़वा पाते हैं कि नहीं पाते हैं ये आप जब फिल्म में देखेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा। Shahid kapoor और उसके बेटे की भी कहानी है कि उन दोनों के जो बाप बेटे के रिश्ते कैसे हैं, उस पर भी एक इसका सब प्लॉट है जो कि जब आप फिल्म को देखोगे तो आपको समझ में आएगा। दोस्तों, जब ऐसी कहानी हम कई दफ़ा देख चुके हैं तो यहाँ मैटर करता है एग्जीक्यूशन और डायरेक्शन कि अली अब्बास ज़फ़र किस नई तरीके से इस कहानी को पेश करेंगे और कैसे अपनी ऑडियंस को इंगेज करके रखेंगे, क्योंकि ऐसी कहानी ऑडियंस ने बहुत बार देख ली है फिल्मों में, टीवी सीरियल्स में, वेब सीरीज वगैरह में, तो कुछ भी नयापन नहीं है। तो I am very disappointed with the execution and direction of Ali Abbas Zafar. कुछ भी नयापन वो इस कहानी में नहीं ला पाए, उल्टा कुछ कुछ चीज़ें इन्होंने इसमें ऐसी की है जिससे आप इरिटेट हो जाएंगे, जैसे कि बेवजह की फोर्स्ड कॉमेडी, फोर्स्ड ह्यूमर इसके स्क्रीन प्ले में, इसके नरेशन में डालने की कोशिश की गई है। जो उनके विलन्स है रोनित रॉय, संजय कपूर और उनके साथ जो सपोर्टिंग एक्टर्स है, उनको एज ए क्लाउन प्रेजेंट किया गया है, एज ए जोकर दिखाया गया है। They don't look intimidating at all, rather you will feel like watching a clown. वो कॉमेडी कर रहे हैं, एक दूसरे को गालियां दे रहे हैं और ऑडियंस को ऐसा लगेगा कि आपको हंसाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन आपको हंसी आती नहीं है। तो जो आपके मेन विलन्स है, आपके जो ड्रग लॉर्ड्स है, वही मैनेसिंग नहीं है, तो कहां से हीरो वर्सेस विलन की फाइट देख के आपको जायज लगेगा। Shahid kapoor भी बीच बीच में कॉमेडी करते रहते हैं जो कि देख के बिल्कुल मजा नहीं आता है। जो इंटेंसिटी है इस कहानी की वो ये फोर्स्ड ह्यूमर पूरा खराब कर देता है। अब रही बात एक्शन की, क्योंकि ये एक एक्शन फिल्म है, Shahid kapoor की करियर की पहली एक्शन फिल्म है और एक्शन भी आपको बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंट करेगा। जो आपने इसके टीजर में देखा, जो इसके ट्रेलर में देखा, लगभग उतना ही एक्शन इस पूरी फिल्म में है। कुछ कुछ फाइट्स अच्छे हैं जो कि राजीव खंडेलवाल के बीच में और Shahid kapoor के बीच में एक किचन के अंदर में फरमाई जाते हैं, वो देख के आपको मज़ा आएगा। और दो चार और सीन्स हैं जो कि वेल कोरियोग्राफ्ड है और अच्छा एक्शन है, लेकिन जो ओवरऑल इसका एक्शन है वो कुछ खास दमदार नहीं है। कुछ लोग ट्रेलर देख के इसको जॉन विक के एक्शन से कंपेयर कर रहे थे, जॉन विक से कंपेयर कर रहे थे, तो मैं वो बताना चाहता हूं कि जॉन विक का ज़ीरो परसेंट भी इसका एक्शन नहीं है, तो कोई कंपैरिजन बनता ही नहीं है। यहाँ तक कि रॉकी हैंडसम, जो कि लगभग ऐसी ही फिल्म थी जॉन अब्राहम की, बहुत जो बहुत साल पहले आई थी, उसका एक्शन Bloody daddy के एक्शन से कहीं गुना बेहतर है, कहीं गुना स्टाइलिश है, रियल लगता है। इसमें शाहिद ने बहुत कोशिश की एक अच्छा परफॉर्मेंस देने की, जो कि इन्होंने दी है। एक्शन सीन्स में भी काफ़ी अच्छे लगे हैं, लेकिन स्क्रिप्ट में बिल्कुल भी दम नहीं है, तो he couldn't rise above the shoddy script. Script से ऊपर वो उठ नहीं पाए इस पूरी फिल्म में। रोनित रॉय को वेस्ट कर दिया गया, संजय कपूर को वेस्ट कर दिया गया, राजीव खंडेलवाल ने ठीक ठाक एक्टिंग की, डियाना पेंटी ने भी ठीक ठाक एक्टिंग की, और कुल मिला के पूरी पिक्चर में आपको बिल्कुल भी मज़ा नहीं आएगा। जो इसका प्लॉट है वो बहुत ज़्यादा प्रेडिक्टेबल है, आपको समझ में आ जाएगा कि आगे क्या होने वाला है। तो अगर प्लॉट ही प्रेडिक्टेबल होगा तो थ्रिल ऑडियंस को कहाँ से मिलेगा, टेंशन ऑडियंस को कहाँ से होगा नैरेटिव में। अगर थ्रिल नहीं है, टेंशन नहीं है, आपको प्लॉट इंगेज नहीं करके रखता है, तो कोई भी थ्रिलर कामयाब नहीं हो सकती। और वही दशा हुआ है Bloody daddy के साथ में, क्योंकि ये ना आपको इंगेज करती है, ना ये आपको एंटरटेन करती है, ना ये आपको देख के इसमें कोई मज़ा आता है, ना कोई टेंशन फील होता है। कुछ एक्शन सीन्स को हटा दे तो पिक्चर में बिल्कुल दम नहीं है और पिक्चर बहुत ही सस्ती लगती है। इसका जो प्रोडक्शन वैल्यू है ये बहुत ज़्यादा सब स्टैंडर्ड है। Shahid kapoor की पहली एक्शन फिल्म है, अली अब्बास जफर से बड़े डायरेक्टर ने इसको डायरेक्ट की है, तो इसका जो स्केल है उसको बड़े स्केल पे, बड़े पैमाने पे माउंट करना चाहिए था। फिल्म देखने में बड़ी लगनी चाहिए थी, लेकिन बहुत ही छोटी लग रही है। आपको देख के बहुत हंसी आएगा कि गुड़गांव को दुबई जैसा दिखाया गया है। बड़े बड़े स्काई स्क्रेपर्स बिल्डिंग सौ तल्ले के, अस्सी तल्ले के, साठ तल्ले के इस पूरी पिक्चर में दिखाया गया है, जो कि आपको लगे कि आप दुबई को देख रहे हो, लेकिन वो होता गुड़गांव है और गुड़गांव का ही जिक्र इस फिल्म में किया गया है, but it looks like a Dubai. तो आपको बहुत हंसी आएगी कुछ कुछ सीन्स देख के कि यार क्या ऑडियंस क्या बेवकूफ़ है, कि ऑडियंस बुद्धि नहीं है, दिमाग नहीं है, कि उनको समझ में नहीं आएगा कि ये कौन सी सिटी है। तो, तो overall Bloody Daddy is a bad film and अगर ये थिएटर्स पे आती तो इसका लाइफ टाइम कलेक्शन पच्चीस से तीस करोड़ होता और ये बहुत बड़ी फ्लॉप होती। ओटीटी में आई है, अच्छा हुआ है, क्योंकि कब आएगी कब चल जाएगी लोगों को मालूम पड़ेगा भी नहीं, क्योंकि इस फिल्म का कोई बस भी नहीं है। मैं देता हूँ Bloody daddy को टू स्टार्स और आप जब ये फिल्म देखेंगे तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आपको ये फिल्म कैसी लगी। Signing off, Sumit Kadel. Thank you.